Hello traders and welcome to the studio members. H D F C bank को आज के दिन हमने ट्रेड किया था। कल हमने आप लोगों को तीन स्टॉक्स दिए थे ट्रेड करने के लिए, H D F C bank, J S W steel and H C L tech. तीनों स्टॉक्स ने अच्छा परफॉर्म किया है। कल जो स्टॉक्स दिए थे ट्रेड करने के लिए उसको एनालाइज करेंगे आज उन्होंने कैसा परफॉर्म किया, एंड आज भी हमको जो स्टॉक्स देंगे जिसको कि आप कल ट्रेड करोगे। So H D F C bank को हमने ट्रेड किया था। यहाँ पर सबसे पहले जल्दी से ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं एंड क्वांटिटीज़ कितनी थी, entry point, stop loss and target सबको देख लेंगे। एंड इसके बाद में एक एंट्री का मॉडल हम आपसे डिस्कस करेंगे आज के दिन, तो उसको समझने की कोशिश कीजिएगा। पोजीशन बुक ओपन करते हैं। ओवरऑल जो हमारा आज का प्रॉफिट है nine thousand eight hundred and twenty six rupees का प्रॉफिट है। रीज़न ये है कम प्रॉफिट का बिकॉज जो स्टॉप लॉस था अपना वो काफ़ी बड़ा हो चुका था, लेकिन आज जिस तरह से बजट का सेशन था सो ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया। वापस ऑर्डर बुक में चलेंगे एंड ऑर्डर बुक में आप देख सकते हो जो क्वांटिटी अपनी तीन सौ चालीस क्वांटिटीज़ के साथ हमने आज के ट्रेड अपना एग्जीक्यूट किया था। एंड जो एंट्री प्राइस था हमारा, इसको भी रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार। सोलह one six two eight point nine zero पर हमने अपनी एंट्री ली थी, one six one nine point nine zero पर हमारा स्टॉप लॉस था एंड वन सिक्स फाइव सेवन पर हम निकल गए थे। मतलब ये एक राउंड नंबर था सोलह सौ साठ का, उससे पहले ही हम निकल गए थे। पोजीशन बुक में वापस से चलते हैं। ओके, सो नाइन थाउजेंड के अराउंड का प्रॉफिट है which is enough. And intraday session के अकॉर्डिंग ठीक है। जिस तरह से आज मार्केट गिरी है ना, तो बहुत लोगों ने लॉस किया होगा अगर उन्होंने होल्ड करने की कोशिश की या फिर उनके टारगेट्स अचीव नहीं हुए हैं तो। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करने की कोशिश कीजिएगा वीडियो को। थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले H D F C bank, इसकी सारी मार्किंग्स हम डिलीट कर देते हैं और कल हमने कौन सा लेवल आपको मार्क करके दिया था सिर्फ उसको मार्क करते हैं। देखिए हमने प्रीवियस टू प्रीवियस डे की कैंडल का हाई यहाँ पर मार्क करके दिया था आपको और हमने कहा था कि इसी जगह से आप यहाँ पर ट्रेड अपना एग्जीक्यूट करोगे। सो वापस से फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर इस रेंज के नीचे ही हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। यहाँ पर कुछ एक स्ट्रक्चर्स बन रहे थे जिसके अकॉर्डिंग हमने इस जगह पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। एंड इस रेंज के ब्रेकआउट होने के बाद में हमने आपसे कहा था कि ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट का टारगेट आपको मिलेगा, लेकर के चुपचाप बाहर निकल जाना। बट स्टॉक ने देखिए ब्रेकआउट कर देने के बाद में करीब करीब डेढ़ से दो परसेंट का मूवमेंट दिखाया। ये पूरा तो मूवमेंट हम कैच नहीं कर पाए, यहाँ कहीं निकल चुके थे क्योंकि एक जो राउंड नंबर था ना सोलह सौ साठ का, इसके नीचे फिर प्राइस अपने सपोर्ट्स को ब्रेक करने लगा था। एंड बजट सेशन भी था आज का, जब मार्केट में हमको लगता है कि बहुत अच्छी बहुत पॉजिटिव, क्योंकि हो रहा था ना शुरुआत में बहुत अच्छा बजट आया, सब कुछ बढ़िया है, इंफ्रास्ट्रक्चर ये वो अच्छा होगा, मतलब कि समझ में आ गया। प्राइस के अंदर आप ये जो ब्रेकआउट देख रहे हो ना, ये जस्ट न्यूज़ के बाद के ब्रेकआउट्स थे। हमें मालूम था, मालूम इन द सेंस कि समझ में आ रहा था कि जिस तरह की न्यूज़ है ना, एक रिटेल ट्रेडर यहाँ पर बाई करने की कोशिश करेगा, मार्केट अप साइड में जाएगी, थोड़ा बहुत आपको अट्रैक्ट करेगी और फिर वहाँ से सीधे नीचे गिर जाएगी। ऐसा ही होता है, मार्केट ऐसे ही काम करती है। इसके बाद में जब आपने निफ्टी को देखा ना, आज उसने क्या हरकत की है, वो ऊपर की तरफ गई और नीचे गिर गई। अब नीचे गिर जाने के बाद में फिर रिटेल सोचेगा, रिटेलर यही सोचता है कि वो नीचे चली जाएगी, लेकिन फिर डाउन पर आ जाने के बाद में फिर बैंक निफ्टी में आप देखोगे ना तो तीन तीन सौ चार चार सौ रुपये की एक एक कैंडल फॉर्म हुई है।
इतने बड़े मूवमेंट, इतनी वॉलीटाइल मार्केट। तो कुल मिलाकर के जब आप ट्रेड एग्जीक्यूट करने बैठो तो ये सोचो कि स्टॉप लॉस हम कहाँ पर रख सकते हैं। एक नॉर्मल रिटेलर क्या सोचता है, अगर उसको ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो ज़्यादातर लोग कहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट करने के बारे में सोचेंगे, उसके अपोजिट काम करो। दूसरों के स्टॉप लॉस खाने का सोचो कि हम अगर ट्रेड एग्जीक्यूट करें तो हम कहाँ पर करेंगे। टेक्निकल, फंडामेंटल्स, आपका एक्सपीरियंस, ये सारी चीज़ें आप एक साइड में कर दो, ये सब कुछ तो काम करेगी ही करेगी। थोड़ा सा चालाक भी बनो ना। हम लोग, हम लोगों को तो मालूम ही है कि मार्केट का हमारा पैसा आपकी जेब में, आपका पैसा हमारी जेब में, तो थोड़ा सा चालाक बनो, टेक्निकल से और इन सारे इंडिकेटर्स सबसे आगे निकलो, प्राइस एक्शन वगैरह इन सबसे आगे भी एक कदम आगे बढ़ने की सोचो। Market day by day improve करे और हम लोग अभी भी वही टेक्निकल, वही इंडिकेटर, वही अपना प्राइस एक्शन, उन सब में फंसे हुए हैं। ये सबको तो क्रॉस करना ही पड़ेगा, लेकिन जितनी जल्दी हो सके ना प्राइस एक्शंस को समझ लो और सीखने की कोशिश करो, जल्दी से जल्दी इसको सीखो और इसके बाद में फिर एक स्टेप आगे बढ़ो, फिर थोड़ा सा क्लेवरनेस की तरफ बढ़ो। ये मे भी हम काफ़ी आगे की चीज़ें आपसे बोल रहे हैं, लेकिन इस दिशा में भी आपका एक कदम होना चाहिए। अब जैसे H D F C bank है, इसने रेंज के ऊपर ब्रेकआउट किया था, 0.5% का हमने टारगेट बोला था एंड इसने मॉर्निंग में अपना 0.5% से ज़्यादा का मूव दिखा दिया था। तो H D F C bank भी। दूसरा H C L tech, H C L tech के अंदर क्या था कि ये वाला लेवल था अपना, इसके ऊपर बाई और नीचे वाले लेवल के नीचे शॉर्ट करना था, तो प्राइस ने ब्रेकआउट किया ही नहीं, ब्रेकआउट ही नहीं आया। कल के लिए एच सी एल टेक को अपने पास रखो, जैसे दिखता है ना रेंज के ऊपर मार दीजिएगा ट्रेड, 0.5% का आपका टारगेट रहेगा, मिल जाएगा, बुक करके चुपचाप बाहर निकल जाना एच सी एल टेक में। दूसरा स्टॉक कौन सा था अपना, J S W steel. J S W के अंदर भी हमने बोला था कि जैसे ही इस ब्लैक वाली लाइन को क्रॉस करेगा प्राइस, 0.5% का मूव अब लोगे और चुपचाप बाहर निकल जाओगे। स्टॉक चला तो करीब एक से डेढ़ से दो परसेंट चला है, लेकिन हमने टारगेट क्या बोला था ना, 0.5% लो, बाहर निकल जाओ, मिल जाएगा। कॉन्फिडेंस के साथ बैठो, ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले अपनी एंट्री के कन्फर्मेशंस ले लो, अपना मनी और रिस्क मैनेज करके ट्रेड मारो। जो स्टॉक जिस लेवल से बोल रहे हैं ना, कर लो ट्रेड, उसके ऊपर प्रॉफिट बना ले जाओगे। कल के लिए हम लोग दो स्टॉक्स को देखेंगे। सबसे पहला होगा एच सी एल टेक, जिसने आज ब्रेकआउट नहीं दिया है। चांसेस हैं कि ये प्राइस अपना कल के दिन ब्रेकआउट मार देगा H C L tech. Day time frame के लेवल पर हम बता देते हैं आपको कि हमने क्या मार्क किया था। हमने प्रीवियस टू प्रीवियस डे का जस्ट हाई मार्क किया था कल के दिन। आज देखिए क्या है, इस ग्रीन वाली कैंडल का जस्ट ये जो हाई है यही अपना मार्क्ड है, और जैसे ही प्राइस इस ग्रीन वाली कैंडल के ऊपर निकले, यहाँ से आप बाई कर लेना इसको, है ना, इस जगह से आप बाई कर लेना। और अगर प्राइस हमारी रेंज के नीचे की तरफ निकलता है तो नीचे की तरफ आप शॉर्ट मार देना। हालांकि चांसेस आर वेरी हाई कि price will go for upside, ऊपर की दिशा में अगर जाता तो कुछ नहीं करना, 0.5% का मूव लेकर के बैठ जाइएगा। दूसरा जो स्टॉक अपने पास है फार्मा सेक्टर का स्टॉक है, Torrent Torrent pharma. Torrent pharma पंद्रह सौ उनसठ रुपये चालीस पैसे के ऊपर अगर निकलता है, पंद्रह उनसठ चालीस, इसके ऊपर मार दीजिएगा ट्रेड, 0.5% का टारगेट। इसके नीचे मार दीजिएगा ट्रेड, अगर नीचे की तरफ निकलता तो 0.5% का टारगेट मिल जाएगा, ब्रेकआउट होगा, टारगेट मिलेगा। थोड़ा सा एनालिसिस इसके ऊपर कर लीजिएगा अपने, और फिर से हम बोले अपने रिस्क एंड मनी को मैनेज कर लेना।
इसके बाद में अपने एंट्री के पैटर्न्स फाइंड करो, ट्रेड मार दो। एंट्री के पैटर्न्स किस तरह से हम लोग फाइंड करते हैं, कल वाले वीडियो में हमने सिंपल, सिंपल वे में बता रखा है, पूरा एनालिसिस वीडियो है कैसे हम लोग स्टॉक अपने निकाल रहे हैं कल ट्रेड करने के लिए, कैसे उसको एनालाइज कर रहे हैं, उसके ऊपर एंट्री, एंट्री करने के लिए किन मेथड्स का हम यूज़ कर रहे हैं, सारी चीज़ें हमने कल के वीडियो में बताई हुई हैं, उसको जाओ देखो। आज के लिए हमने आपको टोरेंट पावर, आज के लिए नहीं कल ट्रेड करने के लिए टोरेंट पावर और एच सी एल टेक दिया है। आराम से इसको कल के दिन ट्रेड करना, आराम से बैठ जाना, ब्रेकआउट नहीं होता मत, तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा कि ट्रेड होगा नहीं, और अगर होगा तो प्रॉफिट में निकलोगे। कोशिश हम करेंगे कि किसी भी तरह से आप लोगों को टेक्निकल वर्ड्स में ना फंसा करके, टेक्निकल टर्म्स में ना फंसा करके, जो सिर्फ काम की बात है और जो आसानी से समझ में आए वो हम बताएंगे। बिकॉज हमने ये चीज़ एनालाइज की, इसको महसूस किया है कि जो स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट्स हैं बहुत प्यारे प्यारे, बहुत अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट्स होते हैं इसके, लेकिन इसको इतना कठिन बना दिया गया है कि अगर अपनी तरफ से अगर एफर्ट ना लगाओ तो समझ नहीं पाओगे। ठीक है, कोई भी अगर हम लोग सब्जेक्ट, कोई अच्छा सब्जेक्ट अगर पढ़ना चाह रहे हैं ना, तो उसमें होता ही ऐसा है, प्रयास करना पड़ता है, एफर्ट लगाना पड़ता है, तभी जा कर के वो समझ में आता है। काफ़ी पहले एक लाइन हमने पढ़ी थी एंड अगर हम सही हैं तो शायद अब्राहम लिंकन ने ये बात बोली थी कि वो सब्जेक्ट जो कि आप आसान भाषा में, आसान शब्दों से और आसान तरीके से समझा ना पाओ, इसका मतलब ये होता है कि आपने अभी भी उसको सही से नहीं समझा है। बहुत घुमा फिरा कर ये वो और तरह तरह के वर्ड्स घुमा, कुल मिलाकर के कंफ्यूज कर दें ऐसे शब्द अगर आपसे कोई समझा रहा है या इन शब्दों में समझा रहा है, तो कहीं ना कहीं ये पॉसिबिलिटीज़ हैं कि उसको खुद भी अभी वो सब्जेक्ट सही से समझ में नहीं आया। हम ये नहीं कह रहे कि प्राइस एक्शन या फिर स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट को हम बहुत अच्छी तरह से समझ गए हैं, लेकिन कोशिश कर रहे हैं कि जितना भी हमको समझ में आ रहा है प्रयास कर रहे हैं कि हम इसको अच्छी तरह से पढ़ें, क्योंकि काफ़ी दिन हो गए इसकी प्रैक्टिस करते हुए हमको। एंड शुरुआत में जब हम लोग क्लास में बैठ करके सीखा करते थे ना, तो भी प्राइस एक्शन इस तरह के हमें टीचर्स जो सर थे हमारे वो बताने की कोशिश किया करते थे कि इस तरह से स्मार्ट मनी वर्क करती, इस तरह से प्राइस एक्शन वर्क करता है ना सब कुछ। तो एक तरह से मार्केट को आप देखोगे ये स्टॉप लॉस लेने के लिए चलती है। एक बेसिक कॉन्सेप्ट तो ये रख लो कि ये आपका स्टॉप लॉस खाने के लिए चलेगी। आप देख लो कि एक नॉर्मल ट्रेडर स्टॉप लॉस कहाँ लगाएगा। अगर ये चीज़ आपने समझ ली, ये प्राइस एक्शन समझ लिया, दस में से पाँच बार भी अगर आप इस चीज़ को समझ पा रहे हो तो पैसा आप छाप दोगे। ये जो कॉन्सेप्ट है ना स्मार्ट मनी का, एक्चुअली अभी तक हमने जो समझा है, प्राइस कोई भी आप स्टॉक उठा लो उसका कुछ स्ट्रक्चर होता है, कुछ मूवमेंट होता है, कुछ फिक्स्ड स्ट्रक्चर्स होते हैं कि इस तरह से अगर ये बन गया है तो हो सकता है कि प्राइस अगर अपनी रेंज के अंदर आ जाए तो ये यहाँ से नीचे की तरफ गिर सकता है, ये गिर जाएगा। अच्छा, इसी को बोल दिया जाता है डब्लू पैटर्न के प्राइस ऐसे ऐसे आया और इसने डब्लू पैटर्न बना दिया, या कुछ भी। प्राइस ऊपर की तरफ गया, लो तोड़ा, हाई की तरफ चला गया। प्राइस क्या किया ना, प्रीवियस रेंज के अंदर ओपन नहीं हो पाया, मतलब नहीं जा पाया, यहाँ से इसने सपोर्ट ले लिया।
एंड अप साइड की तरफ अगर इसने हाई तोड़ दिया, अगर इसने हाई तोड़ दिया तो क्या होगा ना, फिर प्राइस हमारे हाईस लगा रहा है, मतलब कि ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो रहा है, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो रहा है। सो इसको क्या बोलते हैं, स्मार्ट मनी के अंदर यही हमारे बॉस हो जाते हैं, break of structure and liquidity, order flow, ये सारी चीज़ें, ऑर्डर ब्लॉक्स, इस तरह से इनको नाम दे दिया गया है, टर्म दे दिया गया है। तो काफ़ी एडवांस्ड है, जब हम लोग स्मार्ट मनी को पढ़ते हैं तो काफ़ी एडवांस होता है। तो इस चीज़ को अगर आप स्मार्ट मनी को समझोगे ना, तो अभी हमने जो एक बात आपसे बोली कि एक स्टेप और आगे आप निकलोगे। लेकिन सोचो कि प्राइस एक्शन हमने नहीं सीखा, डायरेक्ट हम कूद जाएं, डायरेक्ट हम जंप कर दें स्मार्ट मनी के ऊपर, तो शायद गड़बड़ हो सकती है, क्योंकि पहले के जितने भी चैप्टर्स वो कंप्लीट करने होंगे एंड उसके बाद में फिर आप एक स्टेप आगे निकलोगे, फिर इसको समझने की कोशिश करोगे। क्योंकि यहाँ पर क्या है, कैंडल्स का इतना महत्व नहीं होता है, सिर्फ प्राइस किस तरह से मूव कर रहा है, एक हाई लगा एक लो लगा। अब यहाँ पर देखिए हमने पहले से ही ड्राइंग्स बना करके रखी हुई हैं। तो एक तरह से प्राइस यहाँ पर गया आपका ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर करिए, मतलब अगर प्राइस इसको ब्रेक कर देता है तो ये एक तरह से ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर बन जाएगा। फिर प्राइस क्या करता है ना, नीचे की तरफ आएगा। प्रीवियस जो सपोर्ट पॉइंट है यहाँ तक आकर के इसको मिलता है डिमांड, एंड अगेन प्राइस ने क्या किया, अपने स्ट्रक्चर को ब्रेक कर दिया, ऊपर की तरफ चला गया। फिर से प्राइस नीचे की तरफ आया। हमें क्या लगता है कि प्राइस यहाँ से सपोर्ट ले रहा है, है ना, इस जगह से प्राइस में भी सपोर्ट ले सकता है। एक रिटेल ट्रेडर तो यही सोचेगा ना, बट प्राइस क्या करता है, अपने इसी पॉइंट से ट्रेड एग्जीक्यूट करके वापस ऊपर की तरफ चला जाता है। ये नॉर्मल सी चीज़ें, आप कोई भी चार्ट उठा करके देख लो, ये स-, ये जो मूवमेंट होता है ना, ये स्टॉप लॉस लेने के लिए किया जाता है। और अभी जो हम आपको एग्जांपल दे रहे थे, जितना भी हमने अभी आपसे डिस्कशन किया ना, ये सिर्फ इसीलिए कि जब हम लोग पढ़ रहे हैं, जब जब अभ्यास कर रहे हैं, तो हमको लग रहा है कि अरे यार ये क्या हो रहा है, ये प्राइस नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर हो रहा है, स्टॉप लॉस जा रहा है, ये वो। बट जब हमने इसको पढ़ना स्टार्ट किया तो हम ये देख रहे हैं कि हम लोग तो इसको बाद में पढ़ रहे हैं, इसके ऊपर ऑलरेडी बहुत लोगों ने स्टडी कर रखी है, उन्होंने बुक्स लिख रखी हैं, उनको पढ़ो, उसको समझने की कोशिश करो। मे भी हो सकता है अगर आप वो बुक्स नहीं पढ़ते हो तो आप काफ़ी पहले से शुरुआत करोगे, उन बुक्स को आप पढ़ोगे तो आपकी शुरुआत एक बेहतर शुरुआत होगी। इस तरह से इन, तो इस तरह से इन कॉन्सेप्ट्स को समझो। अब यही कॉन्सेप्ट आज के दिन हमने क्यों आपको बताया, क्योंकि इसी कॉन्सेप्ट के थ्रू हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। कैसे? प्राइस ओपन हुआ, इसने एक हाई लगाया, एंड हाई लगा देने के बाद में प्राइस ने अपना हाई ब्रेक कर दिया अपसाइड की तरफ। यहाँ से प्राइस फिर हमारा ऊपर की तरफ चला गया, है ना। अगेन देखिए, क्योंकि इस जगह पर हमें एंट्री नहीं मिल पाई थी, फिर प्राइस हमारा नीचे की दिशा में है, और जैसे हमें लगा कि प्राइस नीचे की तरफ आ रहा है ना, यहाँ से इसके अंदर मूवमेंट होना चाहिए इस जगह से, और फिर से हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया एंड यहाँ से अपना टारगेट निकाल लिया। और प्राइस ने हमारा टारगेट देने के बाद में वापस से देखिए एक मूव दिखा दी नीचे की तरफ, यहाँ से फिर ये नीचे की दिशा में गिर गया। मे भी हो सकता है इस पूरे कॉन्सेप्ट को समझने में थोड़ी बहुत आपको प-, परेशानी हो रही हो या फिर आप कंफ्यूज हो रहे हो। बस इसको ऐसे समझो कि आप अगर होते तो आप ट्रेड कैसे एग्जीक्यूट करते। एक resistance point, resistance point, price हमारा नीचे की तरफ गिर गया, ब्रेकआउट नहीं हुआ अभी तक। यहाँ से क्या होना है, रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट, आप खुद समझो, यहाँ पर सब लोग एंट्री बनाने की कोशिश करेंगे, प्राइस ऊपर की तरफ जाएगा और वापस से नीचे की दिशा में गिर जाता है। अब आप एक काम करो, इस जगह पर अपने ट्रेडिंग के पैटर्न्स फाइंड आउट करने की कोशिश करो।
और जो स्विंग्स होते हैं ना उसके ऊपर के अपने स्टॉप लॉस लगाओ। मे भी हो सकता है टी पी वन के पास अपने जितने भी आपके टारगेट है उसको आप बुक करोगे, अगर आपका आर आर के अकॉर्डिंग होगा तो, और नहीं तो फिर प्राइस जब नीचे की दिशा में आता है तो फिर मेन डिमांड पॉइंट जो होता है जहाँ से प्राइस के अंदर इतने बड़े मूव्स हुए हैं ना, इस जगह से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हो अपसाइड की तरफ। हमने देखिए कोई भी टेक्निकल वर्ड इसके अंदर यूज़ नहीं किया है। Indications price is moving toward the upside and there is strong bullish order flow. Actually this is order flow. ज़रूरत नहीं आपको ऑर्डर फ्लो वगैरह ये सब, इन सब चीज़ों में फंसाने के, उलझाने की। जो चीज़ें हम लोग समझते हैं ऑलरेडी कि एक रेजिस्टेंस पॉइंट है, देखिए इस रेजिस्टेंस को प्राइस अगर ब्रेक करेगा तो ऊपर की तरफ जाएगा, ये सब लोग जानते हैं, सब समझते हैं। रेजिस्टेंस टूटेगा, सब लोग यहाँ पर अपनी पोजीशंस ओपन करने की कोशिश करेंगे, बट प्राइस स्टॉप लॉस लेगा, स्टॉप लॉस लेगा तभी प्राइस ऊपर की तरफ जाएगा। देखो कि स्टॉप लॉस कहाँ पर लग सकते हैं। तो एक तो लिक्विडिटी स्वीप्स ये है, एक्स्ट्रा कॉन्फ्लुएंस, प्राइस ने नीचे की तरफ मूवमेंट दिखाया, फिर से एक डिमांड पॉइंट बना, एक दो, तो मतलब प्राइस इसी जगह से अपसाइड की तरफ जा रहा है बार बार। ये डिमांड पॉइंट है कॉन्फ्लुएंस के एरिया। अगेन प्राइस अपसाइड की तरफ, price will come out and take out this high to continue bullish order flow. ये जो ऑर्डर फ्लो है ना इसको कंटिन्यू करने की कोशिश करता है। यहाँ पर गया और वापस से देखिए इसने सारे स्टॉप लॉस लिए यहाँ तक, और फिर से प्राइस आपका कंटिन्यू। और वैसे जब आप देखोगे ना तो देखिए एक, एक सिंपल वे बताते हैं कि प्राइस क्या कर रहा है, अपने रेजिस्टेंस को लगातार ब्रेक कर रहा है। यहाँ से रेजिस्टेंस उड़ गए इसके, यहाँ से प्राइस के रेजिस्टेंस उड़ गए और इस जगह से उड़ गए। ये जो इंटरनल स्ट्रक्चर्स होते हैं ये आपका स्टॉप लॉस खाने की कोशिश करते हैं, इसलिए ये वाले जितने भी पॉइंट्स होते हैं ना यहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करना होता है। कोशिश आप करिए कि बिल्कुल सपोर्ट पॉइंट यानी कि डे टाइम फ्रेम के लेवल पर जो भी एरिया आप मार्क करोगे ना उसके पास से ही अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करो। इन बिटवीन ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे तो ये बहुत रिस्की होता है। जैसे आज आप देखोगे ना तो हमने इन बिटवीन ट्रेड एग्जीक्यूट किया है, बट ट्रेड एग्जीक्यूट करने की सही जगह ये वाली होती है। इसी तरह का कोई फिक्स टर्म नहीं है, बस आपको ये याद रखना है कि प्राइस पहले किस तरह का मूव कर चुका है एंड पहले कैसा मूव किया इसके अकॉर्डिंग हमें निकालना होता है कि अब आगे की तरफ प्राइस कैसा मूव कर सकता है। यही प्राइस एक्शन है, यही स्मार्ट मनी है, यही ट्रेडिंग है, आपकी वन डे की हो या वन मंथ की हो या फिर वन ईयर की हो। अब चलते हैं आज के चार्ट के ऊपर। H D F C bank open कर लेते हैं। H D F C bank देखिए ये फाइव मिनट का टाइम फ्रेम है। यहाँ पर देखिए वो जो स्ट्रक्चर हमने दिखाया था ना आपको वो ईजी लगता है। अब यहाँ पर जब कैंडल्स आती है तो इसको समझना थोड़ा सा मुश्किल होता है। पूरा सेम टू सेम वही स्ट्रक्चर है, सेम टू सेम स्ट्रक्चर्स। इसमें मार्केट की कुछ कंडीशंस भी होती हैं, इसमें मार्केट के कुछ सेंटिमेंट्स भी होते हैं, इसमें न्यूज़ भी होती है। हमने आपसे कहा ना कि जैसे ही एक एक करके चलिए समझते हैं, सारी मार्किंग्स हम कर देते हैं डिलीट। ये प्राइस का फर्स्ट रेजिस्टेंस पॉइंट, एक लो अगेन एक हाई, लो, यहाँ से प्राइस ने क्या किया, अपना हाई ब्रेक कर दिया। ब्रेक करने के बाद में वापस से प्राइस हमारी नीचे की दिशा में मूवमेंट दिखाने इसने स्टार्ट किया।
अब ये तो एक सपोर्ट पॉइंट बन गया, क्या हम इसको मार्क कर सकते हैं, क्योंकि इसने मॉर्निंग में ये वाला लो लगाया था, हमने इसको मार्क कर लिया। एंड प्राइस आपके इस जोन के अंदर ही ट्रेवल कर रहा है, प्राइस इस जोन में ट्रेवल कर रहा है। ये क्या बन जाता है, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर का एरिया, फिर से हाई फिर लो, और प्राइस ने क्या किया, ब्रेकआउट दिखा दिया, वापस से देखिए ऊपर की तरफ गया एंड लो। जैसे ही प्राइस ने इस ग्रीन वाली कैंडल के थ्रू वॉल्यूम अपनी इंक्रीज की और जैसे ही प्राइस ऊपर की तरफ जाने लगा, मतलब कि रिजेक्शन आया, हमने इस कैंडल के हाई के ऊपर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया एंड कैंडल के लो पर अपना स्टॉप लॉस रख दिया। अब देखिए इस जगह से प्राइस जैसे ही ऊपर की तरफ गया, इसने क्या किया, प्राइस अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक करना स्टार्ट कर दिया लगातार। जैसे कि ये वाला एक एरिया, सबसे पहले मॉर्निंग में एक रेजिस्टेंस ब्रेक हुआ जो कि 9:15 की कैंडल के साथ में प्राइस ने फॉर्म किया था। अब यहाँ पर सबसे पहले 9:15 की कैंडल का रेजिस्टेंस हमारा गया, ये वाला। इसके बाद में 9:15 की कैंडल को ब्रेक करने के बाद में एक ये रेजिस्टेंस बना, प्राइस हमारा नीचे की तरफ आया और फिर से ये वाला रेजिस्टेंस ब्रेक हो गया, प्राइस सीधे ऊपर। अब ये जितनी भी लाइंस अब देख लो, अभी हमने कहा ना कि जो स्ट्रक्चर्स पहले हो रहे हैं ये बहुत ज़्यादा असर डालते हैं बाद के होने वाले प्राइस के मूवमेंट्स पर। हम सारी मार्किंग्स को डिलीट कर देते हैं। एक हमने हाई मार्क कर लिया, ब्रेक, इसको मार्क कर लिया, ये सभी ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर्स हैं और फिर प्राइस आपका ऊपर की तरफ चला गया। ये याद रखना, ये जो भी आप लेवल मार्क कर रहे हो ना, ये सपोर्ट बन जाते हैं आगे चल करके और यही लेवल आपके रेजिस्टेंस बन जाते हैं। प्राइस जैसे ही ऊपर की तरफ गया, यहाँ पर हमारा टारगेट एरिया क्या था, बिल्कुल राउंड नंबर 1660 हमारा टारगेट था, ये वाला पॉइंट। इसके बाद में जब 3 मिनट्स के टाइम फ्रेम पर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे पैटर्न्स नजर आ जाएंगे। इन्हीं पैटर्न्स के पास में हमने अपनी एग्जिट की थी। रीज़न ये भी था क्योंकि फिर आपका जो सेक्टर था ना एच डी एफ सी बैंक का, वो नीचे आने लगा था, उसने काफ़ी पहले उसने शो कर दिया था। इसके साथ ही साथ मार्केट में जब अच्छी न्यूज़, अभी जैसा हम बता रहे थे कि बहुत ज़्यादा अच्छी न्यूज़ आने लग गई, जब मार्केट आवर्स में दोनों ही लोग बैठ करके डिस्कशन कर रहे थे ना, तो बात ये चल रही थी कि मार्केट अभी ऊपर चली जाएगी क्योंकि बजट बहुत अच्छा है। हमें, हमको ऐसा लग रहा था कि प्राइस ऊपर तो जाएगा, वो नो डाउट वो ऊपर जाएगा, अपने हाइस को ब्रेक करेगा, लेकिन ब्रेक करने के बाद में वो फ़ौरन गिर जाएगा, क्योंकि आज बहुत अच्छा मौका है लोगों के स्टॉप लॉस लेने का। बजट है ना, हर आदमी सोचेगा बड़ा अच्छा बजट है, प्राइस तो ऊपर ही भागेगा, वो भागता है ऊपर। देखिए जैसे निफ्टी का मूव हम आपको दिखाएं, प्राइस के अंदर बहुत अच्छा मूव आया, लेकिन मूवमेंट देने के बाद में बहुत बड़ी बड़ी कैंडल्स इसने फॉर्म की। नॉर्मल डेज में आप नहीं देखोगे कि आपको करीब 4 या 5% की कैंडल बनती हुई दिख जाए, नॉर्मल डेज में नहीं दिखाई पड़ेगा। यहाँ पर क्या हुआ है, पूरे दिन इस एरिया के अंदर मार्केट कंसोलिडेट करती रही और फिर प्राइस ने कहाँ दिखा दिया, ब्रेकआउट ऊपर की तरफ। कोई भी बाई करेगा इसके अंदर, कोई भी रेजिस्टेंस ब्रेक होने लगा ना, प्राइस रेजिस्टेंस के नीचे चुपचाप बाहर निकल जाओ, जिस स्टॉक के अंदर आप बने हुए हो, या फिर शॉर्ट साइड की अपनी एंट्री बना लो। तो जैसे ही प्राइस अपने रेजिस्टेंस एरिया के अंदर आया, इसने क्या किया, रेजिस्टेंस ब्रेक किया ना, ब्रेकआउट, और वापस से देखिए प्राइस आपका रेजिस्टेंस के अंदर आ गया, वो गिर जाएगा। बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि प्राइस गिर सकता है। अब डे टाइम फ्रेम पर देख लो, ये अपना एग्जैक्ट स्विंग एरिया था, इस स्विंग के पास में ही हमने इस जगह पर अपने जितने भी टारगेट्स थे सारे बुक किए थे। ये राउंड नंबर है, आप 1560 को ड्रॉ कर लो, जैसे 1560 है, ये रेजिस्टेंस एरिया है, प्राइस इसके पास से ही कोशिश करता है कि नीचे की तरफ गिर जाएगा। 1560 के ऊपर फिर 1570, 1650 को उसने ब्रेक किया, 1650 के बाद में फिर 1660 आ जाता है। तो फाइव मिनट के टाइम फ्रेम इस जगह पर अपने टारगेट्स हमने बुक किए थे। अपने एंट्री पॉइंट हमारा ये वाली कैंडल थी, और ये जो ब्लैक वाली आप कैंडल देख रहे हो ना, उसके जस्ट थोड़ा सा नीचे हमने अपना स्टॉप लॉस रखा हुआ था, और ऊपर इस जगह पर कहीं अपने अपना टारगेट बुक किया था। एंड ओवरऑल हमारा आज का प्रॉफिट कितना था, नौ हज़ार, नौ हज़ार के आसपास का प्रॉफिट है। सो आई होप कि वीडियो समझ में आया होगा, जो भी चीज़ें हमने बताई हैं ये आपको क्लियर हुई होंगी। Okay so thanks, good bye. जो स्टॉक्स हमने आपको कल के लिए दिए हैं H C L tech and दूसरा स्टॉक कौन सा था, J S W steel, sorry H C L tech था एंड फार्मा का स्टॉक था अपना। वीडियो का आप रिवाइंड करके देख लीजिएगा, हम शायद नाम भूल रहे हैं उसका, टोरेंट फार्मा। इन दोनों स्टॉक्स को देखिएगा और अगर कल के दिन आपको ये मौका देते हैं तो इसके अंदर आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो, बहुत कॉन्फिडेंस के साथ में आपको टारगेट्स मिल जाएंगे आपके। Okay so thanks, good bye and we will meet again.